नमस्कार, daily pcs gk में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं अभ्यास प्रश्न से। हमारा प्रश्न था, भारत के पहले परमाणु परीक्षण का कोड नाम क्या था? आपके विकल्प थे A smiling Buddha, B operation Shakti, C Vasudhaiva Kutumbakam या फिर डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है विकल्प ए स्माइलिंग बुद्धा। 11 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत ने अपना दूसरा परमाणु परीक्षण किया था। 2023 में पोखरण द्वितीय परमाणु परीक्षण के 25 साल पूरे हो गए हैं। प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार के दौरान यह दूसरा परीक्षण राजस्थान के पोखरण में किया गया था। इस मिशन को ऑपरेशन शक्ति का नाम दिया गया था। आपको बता दें कि भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण 1974 में राजस्थान के पोखरण में तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के समय में किया था। इस परीक्षण को स्माइलिंग बुद्धा कोड नाम दिया गया था। चलिए अब आज के सेशन की शुरुआत करते हैं और पहला प्रश्न है, ऑरोरा बोरियालिस की घटना सामान्यतः कहां देखने को मिलती है? ए पहाड़ी घाटी, बी विषुवत रेखा पर, सी उत्तरी एवं दक्षिणी ध्रुव पर या फिर डी उपर्युक्त सभी। इसका सही उत्तर है विकल्प सी उत्तरी एवं दक्षिणी ध्रुव पर। हाल ही के दिनों में लद्दाख में ऑरोरा बोरियालिस की घटना देखी गई थी। ऑरोरा एक चमकदार परिघटना है जो उत्तरी ध्रुवों और दक्षिणी ध्रुवों के नजदीक देखी जाती है। ये पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र हैं और वायुमंडल के साथ सूर्य से अवशेषित कणों की परस्पर क्रिया के कारण होती है। ऑरोरा ऑक्सीजन और नाइट्रोजन के गैसों और कणों से मिलकर बनती है। इन कणों के वायुमंडल से टकराने से प्रकाश के रूप में ऊर्जा उत्सर्जित होती है। ऑरोरा में देखे गए रंग गैस के प्रकार और उसके टकराव की ऊंचाई पर निर्भर करते हैं। अगला प्रश्न, उर्वरक उड़नदस्ता निम्नलिखित में से किस मंत्रालय के तहत गठित विशेष टीम है? आपके विकल्प हैं ए कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, बी रसायन और उर्वरक मंत्रालय, सी नवीन एवं नवीनकरणीय ऊर्जा मंत्रालय, डी उपरोक्त कोई नहीं। इसका सही उत्तर है विकल्प बी रसायन और उर्वरक मंत्रालय। केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्रालय के तहत उर्वरक विभाग ने भ्रष्टाचार से निपटने और भारत में किसानों हेतु गुणवत्तापूर्ण उर्वरकों की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए कई उपायों को लागू किया है। इन पहलों ने देश भर में उर्वरकों के डायवर्जन एवं कालाबाजारी को सफलतापूर्वक रोका है। उर्वरक उड़नदस्ते यानी फर्टिलाइजर फ्लाइंग स्क्वाड्स यानी एफएफएस नामक विशेष टीमों का गठन सख्त निगरानी रखने तथा डायवर्जन, कालाबाजारी, जमाखोरी एवं घटिया उर्वरकों की आपूर्ति जैसी गतिविधियों पर नकेल कसने हेतु किया गया है। अगला प्रश्न, एफएमई योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? ए, यह इलेक्ट्रिक वाहन निर्माण और इसे अपनाने के लिए राजकोषीय प्रोत्साहन प्रदान करती है। बी, इसका वर्ष 2030 तक विद्युत वाहनों की हिस्सेदारी 30% तक करने का लक्ष्य है। सी, यह शहरी केंद्रों में चार्जिंग तकनीक और स्टेशनों की तैनाती का समर्थन करती है। या फिर डी, उपयुक्त सभी। इसका सही उत्तर है विकल्प डी, उपयुक्त सभी। Faster adoption and manufacturing of electric and hybrid vehicles scheme, इसी को शॉर्ट में कहते हैं एफ ए एम ई फैम। यह योजना 1 अप्रैल 2015 को लागू की गई थी। यह इलेक्ट्रिक वाहन निर्माण और इसे अपनाने के लिए राजकोषीय प्रोत्साहन प्रदान करती है। इसका वर्ष 2030 तक विद्युत वाहनों की हिस्सेदारी 30% तक करने का लक्ष्य है। यह शहरी केंद्रों में चार्जिंग तकनीक और स्टेशनों की तैनाती का समर्थन करती है। अतः विकल्प डी सही है। अगला प्रश्न, वैदिक देवताओं के तीसरे वर्ग पृथ्वी के देवता में निम्नलिखित में से कौन से देवता आते हैं? ए वरुण, मित्र, सूर्य। बी इंद्रा, रुद्र, मरुत। सी विष्णु, उषा, अश्विन। डी अग्नि, बृहस्पति, सोम। इसका सही उत्तर है विकल्प डी अग्नि, बृहस्पति और सोम। वैदिक देवताओं के तीसरे वर्ग पृथ्वी के देवता में अग्नि, बृहस्पति, सोम आदि देवता आते हैं। सर्वप्रथम ऋग्वेद में बहुदेववाद के दर्शन होते हैं एवं ऋग्वेद में उल्लिखित अधिकांश देवता पुरुष हैं तथा देवियों का स्थान गौण है। वैदिक देवताओं के मुख्यतः तीन वर्ग हैं, आकाश के देवता, अंतरिक्ष के देवता और पृथ्वी के देवता। अतः विकल्प डी सही है। अगला प्रश्न, शांति निकेतन किस राज्य में स्थित है? A Odisha, B Paschim Bengal, C Kerala, D Uttar Pradesh. इसका सही उत्तर है विकल्प बी पश्चिम बंगाल। हाल ही में नोबेल पुरस्कार विजेता और कवि रविंद्रनाथ टैगोर के निवास स्थान शांति निकेतन को यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल करने की सिफारिश की गई है। यह सिफारिश एक अंतर्राष्ट्रीय सलाहकार निकाय International Council on Monuments and Sites द्वारा की गई है।
शांति निकेतन पश्चिम बंगाल के बीरभूम जिले में स्थित एक विश्वविद्यालयी शहर है। यह मूल रूप से रविंद्रनाथ टैगोर के पिता देवेंद्रनाथ टैगोर द्वारा निर्मित एक आश्रम था। विश्व विरासत सूची में शामिल होने के लिए साइटों को उत्कृष्ट सार्वभौमिक मूल्य का होना चाहिए। शांति निकेतन यदि चुना जाता है तो यह यूनेस्को की सूची में जगह बनाने वाला पश्चिम बंगाल का दूसरा सांस्कृतिक प्रतीक होगा। आपको बता दें कि यूनेस्को ने 2021 में मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सूची में कोलकाता की दुर्गा पूजा को शामिल किया था। अगला प्रश्न, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड को किस वर्ष वैधानिक सांविधिक दर्जा दिया गया? आपके विकल्प हैं ए 1992, बी 1988, सी 1989, डी 1991। इसका सही उत्तर विकल्प ए 1992। आइए संक्षिप्त में जानते हैं भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड के बारे में। इसका गठन भारत सरकार के एक प्रस्ताव के माध्यम से 12 अप्रैल 1988 को एक गैर सांविधिक निकाय के रूप में किया गया था। उन्नीस सौ बानवे में भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के द्वारा इसे सांविधिक दर्जा दिया गया, इसलिए विकल्प ए सही है। इसके मूल कार्य निम्नलिखित हैं। प्रतिभूतियों के निवेश करने वाले निवेशकों के हितों का संरक्षण करना, प्रतिभूति बाजार के विकास का उन्नयन करना तथा उसे विनियमित करना आदि। अगला प्रश्न, भारत की संविधान सभा का गठन किसके आधार पर किया गया था? आपके विकल्प हैं ए क्रिप्स प्रस्ताव, बी माउंटबेटन योजना, सी कैबिनेट मिशन या फिर डी वेवेल योजना। इसका सही उत्तर है विकल्प सी कैबिनेट मिशन। 1942 में क्रिप्स प्रस्ताव लाया गया, जिसके प्रावधान द्वितीय विश्व युद्ध के बाद लागू होने थे। इस प्रस्ताव को विभाजन की मांग स्वीकार न करने के कारण मुस्लिम लीग ने अस्वीकार कर दिया। क्रिप्स प्रस्ताव की असफलता के बाद भारत में कैबिनेट मिशन भेजा गया। कैबिनेट मिशन योजना द्वारा सुझाए गए प्रस्तावों के अंतर्गत दिसंबर 1946 में संविधान सभा का गठन हुआ। अतः विकल्प सी सही है। गौरतलब है कि भारत की संविधान सभा के गठन का विचार सबसे पहले एम एन रॉय द्वारा 1934 में रखा गया था। 1935 में यह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की आधिकारिक मांग बन गई। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा सतत विकास लक्ष्य यानी एसडीजी सभी के लिए पानी की उपलब्धता और इसके स्थायी प्रबंधन से संबंधित है? आपके विकल्प हैं A S D G six, B S D G seven, C S D G eight या फिर डी एस डी जी नाइन। इसका सही उत्तर विकल्प ए एस डी जी सिक्स। संयुक्त राष्ट्र द्वारा वर्ष 2015 में सतत विकास लक्ष्यों को अपनाया गया, जिन्हें 2030 तक प्राप्त करना है। इस प्रकार विश्व के प्रत्येक देश को सतत विकास लक्ष्यों में शामिल 17 वैश्विक लक्ष्यों और 169 उद्देश्यों को वर्ष 2030 तक प्राप्त करना है। अतः संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इस नई रूपरेखा दुनिया में बदलाव टिकाऊ विकास के लिए 2030 का एजेंडा को अंगीकार किया है। सतत विकास लक्ष्य यानी एस डी जी सिक्स सभी के लिए स्वच्छता और पानी के सतत प्रबंधन को सुनिश्चित करने से संबंधित है। अतः विकल्प ए सही है। चलिए अब नोट कीजिए आज का अभ्यास प्रश्न। हमारा प्रश्न है, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस कब मनाया जाता है? आपके विकल्प हैं ए 10 मई, बी 11 मई, सी 12 मई या फिर डी 13 मई। तो दोस्तों, इस प्रश्न का उत्तर कमेंट्स बॉक्स में देना ना भूलें। मिलते हैं नए सेशन में नए प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।